Hello friends, welcome to our channel Intensive Study Today our question is Write as decimals यानि इन्हें decimal के form में लिखिए Decimals को हिंदी में कहते हैं दशमलव इन्हें decimals में change करना है तो change कर लेते हैं देखिए यहाँ पर लिखा है 2 upon 10 तो 2 upon 10 का मतलब है यह जो fraction होता है fraction की जो उपर वाली digit है यानि जो numerator है यह point के बाद वाली digit है एक point लगाईए और लिखिए 2 को numerator को लिखना है denominator के according तो यहाँ पर क्या लिखा है 2 upon 10 तो यह जो 2 है यह जो fraction होता है यह point के बाद वाली value होती है तो point 2 लिखेंगे क्यों 2 लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर देखिए 10 में कितने 0 होते है 1 0 तो यहाँ पर 1 0 है तो point के बाद लिख दीजिए 2 आगे क्या लिखें point के आगे point के आगे आगे आप लिख सकते है 0 वैसे तो 0.2 0.2 बात एक ही है मगर 0 लिखने का मतलब यह है कि यह जो point है यह whole number के बाद की value होती है यानि एक पून संख्या होती है जिसके बाद point लगता है और फिर fractional digits हम लिखते हैं उन digits को लिखते हैं जो fraction के form में होते हैं देखे यहाँ पर है 200 plus 50 plus 5 plus 1 upon 10 अब आप यह मत कर दीजे कि यह 200 plus 50 plus 5 plus 1 कर दीजे नहीं यह जो है यह plus 1 upon 10 यह fraction में है यानि यह fraction वाली जो digit है यह point के बाद है पहले इनको add कर लेते हैं देखे 200 में आप 50 add करोगे तो हो जाएगा 250 और 250 में 5 add करोगे तो क्या हो जाएगा 255 तो देखे इसे ऐसे लिख सकते हैं जैसे once के place पे क्या है 5 तो 5 लिख लेती हूँ लगाएंगे एक point क्योंकि अब हमें इस fraction को decimal में change करना है अब यह क्या लिखा है 1 upon 10 नीचे कितने 0 हैं एक ही 0 है तो direct point के बाद लिख देंगे 1 हमें इस numerator को point के बाद लिख देना है 1 0 था तो हमने point 1 लिख दिया मान लीजे 2 0 होते फिर कैसे change करते तो हम 255 लिख लेते और फिर point लगाते 2 0 हैं तो पहले लिखते 0 फिर लिखते 1 इस तरीके से हम change करते यहाँ पर होता 1 upon 1000 फिर कैसे change करते तो बहुत ही simple है इस 255 को as it is लिख लेते और फिर point लगाते और फिर 001 क्योंकि 1 की value क्या है 1000 यानि यह 10th, 100th, 1000th 1000th के place पे आना चाहिए तो बहुत ही simple है आईए इसके कुछ और questions कर लेते हैं अब हमें मिला है 500 प्लस 60 प्लस 3 प्लस 2 upon 10 तो चलिए पहले इसको change कर लेते हैं क्या लिखा है 563 500 प्लस 60 प्लस 3 क्या हो गया 563 तो लिख लेते हैं 563 अब fraction को change करना है अब लगा लेंगे point यानि decimal इसी को decimal या point या दशमलव कहते हैं अब हमें change करना है 2 upon 10 बहुत है simple है एक 0 है यानि point के बाद एक ही digit होनी चाहिए तो 2 direct आप लिख लीजिए देखिए 2 की value क्या है ये 2 upon 10 है और point के बाद जो digit होती है उसकी भी value क्या होती है 10th होती है तो यानि point के बाद 2 जो है वो बिल्कुल सही place पे है चलिए एक और question देख लेते हैं अब हमें change करना है 70 plus 8 upon 10 अब आप ये मत कर देना कि 70 plus 8 78 नहीं 8 क्या है 8 fraction में है 8 upon 10 है यानि इसको आप अलग change करेंगे यहां तक अलग है और यहां तक अलग value है तो 70 क्या है 70 whole number है 70 कोई decimal में नहीं है तो 70 को as it is लिख लेते हैं 70 अब लगाएंगे point क्यों लगाएंगे क्योंकि अब हम fraction को change करेंगे तो fraction जो है वो point के बाद आता है तो लिख लेते हैं 8 की value क्या है 10 है 1 0 है यानि point के बाद 1 ही digit रहेगी और वो क्या रहेगा वो रहेगा 8 आपको numerator को लिखना है यहां पर अब इसे change कर लेते हैं 30 plus 2 upon 10 तो 30 क्या है एक whole number है 30 को ऐसी लिख लेते हैं नीचे कितने 0 है एक ही 0 है यानि point के बाद एक ही digit होनी चाहिए और वो क्या होगी वो 2 होगा point के बाद पहली digit क्या होती है 10 होती है दूसरी digit क्या होती है 100 होती है तीसरी digit क्या होती है 1000 होती है जैसे जैसे 0 बढ़ते जाएंगे ये 2 उतना पीछे पीछे खिसकता जाएगा और आगे 0 लगते जाएगे अगर मान लीज़ेंगे यहाँ पर 2 play 10 की जगा 2 play 100 होता तो आप क्या लिखते 30.02 अगर ये 2 play 1000 होता तो आप क्या लिखते 30.002 जतने 0 होंगे उतना पीछे 2 खिसक जाएगा तो देखा आपने की decimal में fraction को change करना, digits को change करना बहुत ही simple है If you liked this video, please hit the like button, do subscribe our channel, share this video, thank you very much